MANDFX का MIY12 का लेटिस्ट पोर्ट रोम जो की आपको 20.6.12 ब्योल नबर टेखने को मिल जाता है जिसे HN के तरफ से पोर्ट किया गया है हमारे Poco F1 के फोन के लिए तो इसका complete detail में आपको इस वीडियो में देने वाला हूं कि क्या आप उस चेनलों देने को मेलता है कैसा stability, performance और क्या बर्ग अवेलवल है तो वीडियो को फूल एंटक्स वाच करते रहे ताकि आपको complete detail में पाए इस MANDFX के MIY12 के पोर्ट रोम के बारे में Hello everyone, I am MK and you are watching Tech Office और इस वीडियो में हम बात करने वाले है 20.6.12 के MANDFX MIY12 के पोर्ट रोम के बारे में जिसे HN के तरफ से port किया गया है जहां पर आपको one month, nine, two month old, 2024 one का security patch देखने को मिलता है build number बिल्कुल ही latest मिल जाता है और यहां पर pre minus का है जो hardware के तरह official kernel है जो यहां पर use किया गया है इस वीडियो में भी इसके channel लोग और कुछ इसके features के बारे में बात करेंगे जो सबसे पहले improvement और change की बात करें तो आपको camera के अंदर देखने को मिल जाता है और सबसे last पर जाने पर आपको मिलता है black eyes का तो यह है जो दो चेंज आपको देखने को मिल जाते है camera के अंदर तो यह है जो काफे अच्छा option दिया गया है बाकि जितने भी features आपको मिलते है camera के और से वो सब कुछ जो proper काम करता है कोई भी issues देखने को नहीं मिलता है वही यहाँ पर आपको चाइना का support मिलता है language आप चाहँ तो globally है जो build pro का edit करते हुए change कर सकते हो बड़ चाइना वाल अच्छे से काम करता है और अभी मैंने चाइना का अंसुपरिवल theme डाउनोड करके apply कर रखा है जिसके वाज़े से मेरा icon बगए है जो change है तो यह देखने में काफी जड़ा अच्छा लगता है वहीं पर calculator notes देखने को मिल जाता है notes में कुछ optimizing किया गया है जिसके वाज़े आपको पहले से better stability देखने को मिलेगा वहीं पर अगर महांत अपने gallery की और और को फोटो को edit करते हैं यहाँ पर sky का folder है यह आपको पहले download करना पड़ेगा उसक आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा तो बिल्कुली lag फिर हो गया है वहीं पर आपको यहाँ पर sticker में कई सारे नए option देखने को मिल जाते हैं जो कि आपको photo edit में काफी जड़ा help करेगा जो कि मुझे काफी जड़ा बहतरी नहीं लगा जो कि इस update में add किया गया है वह इस वेदर बगरा मुजिक प्लेर बगरा सबकुछ आपको पहले जैसे देखने को मिलता है कोई भी चेंजमेट नहीं आता है यहाँ पर ब्रॉद्ध और अदिया गया कोई भी प्रॉल्म देखने को नहीं मिलेगा वहें पर skin on timing special features अगरा में सबकुछ सेम देखने को मिलता ह एडिशनल में अगर हम language के input के पास आए तो कई सारे multi language आपको यहाँ मिल जाते हैं बट overall language आपको देखने को नहीं मिलता है तो आपको अपकास favorite language यहाँ पर दिखाई देता है तो आप यूज कर पाकर native language में अधोज आपको इंग्लिस के language में यूज करना होगा ब्राजिल ह और बाके बहुत सारे option यहां पर दिखने को मिल जाता है जो कि काफी अच्छा दिया गया है वहाँ पर पाकी जो latest features हाल फिलार में जो आए हुए से वह सारे features आपको यहाँ पर दिखने को मिल जाता है जिनमें कोई भी कमी देखने को हमें नहीं मिलता है वहाँ निक्त की बा अगर आपको नो SIM है, इंसर्ट SIM का प्रोलम आता है बैंकी के अप के उपर, तो मैंने इसके लिए dedicated वीडियो दी आप किस तरीके से आप फिक्स कर सकते हो, तो उस वीडियो का वाच कर लेना, आपको कोई भी प्रोलम देखने को नहीं मिलेगा, कि अगर आपको मेरे रॉम्स के रिवीव पसंद आते हैं, मेरे वीडियो पसंद आते हैं, टेक ओफिस के, तो चैनल को सस्क्राइब जरू करें, ताकि इसे तरह के इंट्रेस्टिंग वीडियो आपको मिलता रहें, और नोटिविएशन को इन्योर करना न भूले, इवरी डे में कई सारे वीडियो देता हूँ, 4, 5, 6, 6 वीडियो जो जाते हैं, टेक के चैनल पर सभी को पोस्ट करका पाना दिक्तत होता है, इसलिए मैं कुछ वीडियो जो हो जो अपने सेकेंड चैनल टेक गेम पोस्ट करता हूँ, तो इसलिए आप इसे भी सस्क्राइब कर लेना, ताकि मैं ये चैनल हो या फिर हमारा ये चैनल हो, किसी पर भी वीडियो दू, आपको नोटिविशन मिल जाएं और आप उसका फूल बेनिफिट ले पाओ, हरवा की तरह MNDFX में काफी बहतरीन स्कोर मिला है, जो कि 352073 का है, जो कि मुझे काफी ज़्यादा पसंद आया, और यहाँ पर लेटेश्ट आपको गेम टरो मिलता है, जहाँ आपको ये सारे ओप्सन के नेम भी देहने को मिलता है, यहाँ पर यहाँ पर जितने अप्लीकिस ने सब के नेम आपको देहने को मिल जाते हैं, जैसे के MX Player Pro, Browser, MI Community, Driver और अधर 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 ओप्सन वगेरा, तो यह मुझे काफी ज़्यादा सही लगा, वहें पर RAM Management की बात करें, तब देख से तो कई सारे टैब यहाँ पर ओपन ही, फिर भी यहाँ पर जो RAM दिखाई देरा है, वो 3GB है, टोटल 6GB में से, तो RAM Management में काफी ज़्यादा अच्छा है, वहें पर हीटिंग की बात करें, तो वहें आपको हीटिंग काफी देखनी को मिल जाता है, हर एक port room के अंदर, चाया है वो आपको है, HN का हो, केटी का हो, या फिर ओफिसल का ही, क्यों ना कोई room हो, तो MIY-12 के अंदर आपको हीटिंग देखनी को मिलता है, मोगा है कंब सरी हैं यह मिलेंगा ही मिलेंगा तो अगर आप हैवी तो कम होगा वह exemplu बैटरी ट्रेट बिधा तो मिलीःटल पर फॉस्ट। करते हो यहां पर काफी घूज बैटरी देखने को मिलेगा improvement दिखाई देगा यहाँ पर जो इसका extra features आता है customization यहाँ पर आप काफी अच्छे कासे customization कर सकते हो क्योंकि यहाँ पर dual status bar decision को नहीं मिलता है फिर भी आप देख सकते हो batik icon को मैंने gap किया है speed meter मैंने enable कर दिया है और जो यहाँ पर network प्रपा कर रहा है उसे भी gap कर दिया है क्योंकि network फुल रहता है टेंसर नहीं है main हो जाता है कि यहाँ speed meter दिखाई नहीं दे रहा है यह सारी चीज है तो इसलिए मैंने that gap करके सिर्फ उसे percentage रखाया और speed meter को तो आप अपने मर्जी करनों सारे यहाँ पर changement है जो कर सकते हैं कैसा करना है कैसा नहीं करना है इस सारे setting को मैंने previous के यह video में explain किया था तो आपको पता हुआ कि क्या कश्रमाईस है हम यहाँ पर कर सकते हैं और यह जो setting का options है यह कितना जादा important है हमारे लिए और यहाँ पर always on का भी support मिलता है बट यह unstable है तो अगर आप इसे 10 second के लिए apply करते हो तो सही रहेगा लेकिन आप always on के लिए apply करोगे तो आपको unstable देखिन को मिल जाता है बट यहाँ पर support दिया गया है यह एक plus point है उमीड करते के जल्दी है improved हो जाएगा और बाके अधर MIY2A के भी support प्रोवाइड कर दिये जाएंगे जितने भी update अविलवल थे हो जो improved किया गया है वो सब कुछ मैंने detail दे दिया है इस room के बारे में यहाँ पे अगर आपको आपको कोई question से doubt रहे गया है तो comment session का आप यूज कर सकते हो यहाँ पर आप group program में support ले सकते हो यहाँ पर जो dual apps है यह sometime में जो can't start दिखाई देता है और sometime में जो काम करता है proper तरीके से तो dual apps के साथ छोटा मोटा problem आता है जो कि आपको manage करना पड़ेगा बट sometime में जो proper काम करता है कोई भी issues नहीं आता है dual apps को लेकर तो डिपेंड करेगा कि भाई आप यूज करते हो या फिर नहीं करते हो तो आज के लिए तना ही मिलते हैं निक्स वडियो में बाबाई